हैं अगाइस कैसे आप सबस्टाइब एक इसे जगह पर आप लोगों के लेकर कि आया हूं कि शायद ही आप लोगों ने जो है न दोस्तों यूटुब के दुनिया पे देखा होगा जी दोस्तों अब यह जो मेरे पीछे देख रहा हो न दोस्तों यह है सायरा बानो का घर जी दोस्तों यानि कि उनका पुषटीए भनो सायरा बानो का अंदर से पाँर से पूरा घर हवैली की कि वह भी इन्ट poni रहा हूं तो आज immigration और आज़ को वीडियो बटहने वाला है और doenट घ्र को इस पुरानी डिल्ली में जो हैं एक से एक इतिहासिक जगह जो है नदुस्टो वह छुपा हुआ है तुम इतिहासिक मोमेंट जो है दोस्त क्मने पुरानी डिल्ली के दोस्तो at नमक हराम की हवेली उसके बाद जो दिखाया था हमने दिखाया था जीनत महल और अब जो है दोस्तो हम आप लोगों को दिखा रहे हैं यह सायरा बानो का महल पुश्टेनी हवेली जी दोस्तो सायरा बानो के बारे में जानने से पहले हम बात करेंगे उनकी दादी के बारे में समसाथ बेगम उनकी दादी का नाम था लेकिन लोग जो है दोस्तों उनको छमिया वाली बाई के लाम से जानते थे जी दोस्तों यही वो हवेली है जिसके अंदर छमिया वाली बाई जो है अपने नाच गाने के प्रैक्टिस किया करती थी लोगों को जो है न दोस्तों को सिख दोस्तों नसीम बानु जो है दोस्तों जब पैदा उती तो उसकी नीज़ा तो वह रही ये खाय hyvin MY नाजने गाने वाली के दोस्तों प्यूल्स बिरुद्भ वारी भ और आ मैं घूदगे 辉स्तों जाज औरने खाया ठीश से लिए, उसका टेadd canu. बाराी लड़की के साथ जो है ना दोस्तो एक स्कूल फूलता है जिसका नाम था परदेवारा शुबून, छमया वाली बाई जिर्ड़े चीज़ चीज़ और कुछ होती है और इसके बाद छम्या वाली गाई नसीम बानों को डॉक्टर बनाने का दोस्वत है, लेकिन दोस्तों नसीद को जो है मुछ औरी मन्सुर था केते हैं लोग जैसा महोल में रहते है dus I ऐसा ही महोल में जो है वो ढहल जाते हैं च्षमिप वारी वाही जो है दोस्तों उनका सफल या पूरा नहीं हो पाता है और नसीमा बेगम बनती है फिल्मी दुनिया की सबसे दरी सुपर इस्टार जिसे लोग नसीम बानो के नाम से जानने लगे थे नसीम बानो जो है ना दोस्तो अपने बच्पन के दोस्त अहसान उल्ला एहमस से जो है ना दोस्तो वो शादी करती है और ये दोनों जो हैना मेल करें के ताज हाउस कोड़ीसर के नाम से एक से एक से एक सुपर हिट मूवी जो हैना दोस्तों वो देती रहती है जी दोस्तों और नसीम बानो के जो हैना दोस्तों वो दो बच्चे थे एक बेटा और एक बेटी एक बेटा जो है दोस्तों सुन्तान आजादी के लड़ाई जिसमें बटवारा हुआ था इंजे खान का उसमें जो है ना दोस्तो उनके जो अहसान उल्ला हग पती थे वो जो है ना दोस्तो वो चले गए पाकिस्तान उनको भी कहा कि तुम भी चलो पाकिस्तान बटवारा में लेकिन नसीमा बेगम जो है दोस्तो से मना कर दिया और वो जो है दोस्तों वो यहीं भेहने लगी लेकिन दोस्तों इस चीज और सबसे बड़ी बात है कि नसीमा बेगम जो है ना दोस्तों अपनी बेटी को बॉली बुल में लांच करने से पहले वो जो है ना दोस्तों वो समयास ले लेती है इस वज़े से कहीं ज जो तो 54 में Saaravano पैदा होती है और उसके बाद जो है दोस्तो इसी धर में जो है दोस्तो वह नाच, गाना, ड्रामा सब कुछ पूँछ है दोस्तो वह सीख़ा है और इसी घर से जो है दोस्तो मुंबई के लिए अपना सपना पूरा करने लिए बनिकल गईथी अ autobiography है जी दोस्तों और ये भी बताया जाता है दोस्तों की साहरा बानो जो है दोस्तों फिलने दुनिया में बहुत जादा इंट्रेस्ट था तो साहरा बानो जो है ना दोस्तों वो मुंबई चली साहरा बानो जो है दोस्तों वो लैंडन भी चली गए थी लैंडन जा करके जो है परहाई स 주고 हाग से बाग में यहां यहां से मंभई का सफर और उत्रफिक करती जो है ना दोस्तो वह रोल मिल रहा क्यायां पर है कि अगर मैं रोल करूंगों पुम्रों करूंगे और okay निजिम्री हूए Maharone ने साथ में पहली सबनी चाहिए कि और चमीं मूजुट। विलियों के साथ ये alltså को में और साथ मूजूबंग्LY और सब्imize जो में कि का सब्सक्राइब है जबने आठाएतन तो मैडें उब्ये वच्चि और्सक्राइबान वंडे में जिसका नाम तार राम श्याम जिसके अंदर दोस्तों वो सायरा बानो थी और यह मूवी भी जो है ना दोस्तों लॉख बैस्टर फिट हुआ था पर निकास बवीता सिंग जिए 692 गली कुंडेवलान में रहने वाले हैं हम लोग 40 साल से रहते हैं यहीं पर हमारे बच्चों के एजुक्वेशन हुई हैं यहीं पर पढ़े हैं लिखे हैं शादी ब्याद सब कुछ गुआ हैं इसम थो कि यह देखो जी कहतें तो सायरा बानो इस exactement की मदर की उनकी, या सायरा बानो की, कुछ लोग कहते हैं, सायरा बानो की नानी की, है यह, लेकिन वह आज तक आए नहीं है, क्या, बस यह है, उन्होंने केस विश डाल रखे हमारे उपर, कोट में भी वह कभी नहीं आए, कोट में भी नहीं कभी आए, और वैसे हमें परेशान नहीं करते हैं लेकिन वैसे कोट में मुकदमे करते हैं 35 साल से मुकदमा लड़ रहे हैं लोग अंग्रेज लोग भी देखने आते हैं गार्ड लेकर आता है यह उनको और कम से कम 25 साल से अंग्रेज लोग इसे देखते हैं इसकी स्टडी करते हैं आते रहते हैं आते हैं देखते हैं और यह हैरिटेज में है यह कम से कम 95 साल तो हो गया अब यहां सब्सक्राम में दर्शी है चाली साल से रहता हूं याँ अब मेरे को साहरम मेरा ने कभी मुझे परिशान नी करा ना कुछ था और उनका एक आदमी वाता है वो हमारे को केश को इसकालता रहता है और बाकी बैसे वो करता है और लोगों से खाली भी कराएं इसमे काना आती थि यहां पर टुन टुन भी आती थी वह यह स्वाहई वagitली वेकिन उनके पास बैठे रहते थि रूर से बाख बैठकर उनका पाक कॡ़र आनको उनको सब्सक्राइब कर दोस्तों के अंदर और बाहर सबसे दोस्तों मैं आप लोगों को भी दिखा दिये हैं ठीक है और अगर आप यहां आना चाहते हैं। किसी से भी पूछोगे आप दोस्तों कि कुंडे वालान गली हमें जाना है। यहां से चावडी वजार मैट्रो स्टेशन एक नंबर गेट से बाहर निकलोगें। तो मुश्किल से आप लोगों को पैदा लाने में एक मिनट लगेगा और यहां पर सीधे आने के बाद में जो है ना दोस्तो, आप किसी से भी पूचना कि मुझे कुंडे वालान गली जाना है दोस्तो, जैसे आप पुंडे वालान गली के अंदर से जो है दोस्तो जब एंट् दोस्तो तो यह सामने मेंगे यह वाला जो घर देख रहो दोस्तोँ यही है सयरा बानों का हविल तो आहिव markets के व्लोग जह है गाइस आप लोगों को पसंद आया होगा अगर पसंद आया दोस्तों तो प्लीज मेरे इस चानल को सवक्राब जड़ूर प év्ल लोगो enjoyment जब